नमस्कार प्यारे साथियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Current Affairs Booster में SEASON 3 SESSION NUMBER 4 में। कैसे हैं आप? I hope आप पूरी तरह से स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं, खुश हैं, पढ़ाई लिखाई में ध्यान लग रहा है, अपने काम में मन लग रहा है और आप सारे प्रिकॉशंस ले रहे हैं खुद को और परिवार को coronavirus से बचाने के। I am very certain that you are. शुरू करते हैं Current Affairs Booster SEASON 3 SESSION NUMBER 4। दोस्तों, आज मैं शुरुआत करूँगा सबसे बड़ी खबर से, जो है चाइना और ईरान का फॉर्मली करीब आना। चाइना ने 2016 में एक दांव चला था जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड Trump ने सफल बना दिया अपने सैंक्शंस के जरिए। खबर यह है that despite clear warnings from US, overt and covert warnings, China and Iran are now close to a very dramatic trade and military partnership upgradation. पश्चिमी एशिया की पूरी राजनीतिक बैलेंस को हमेशा के लिए बदल कर रख देने में सक्षम ये नया रिश्ता बहुत बड़ा परिवर्तन है विश्व राजनीति का। China has cracked a huge deal with Iran for heavy investment across major sectors inside Iran. Iran, जिसकी अर्थव्यवस्था पिछले कुछ महीनों से पूरी तरह चरमरा चुकी है because of coronavirus, because of oil नहीं बेच पाने की स्थिति, because of American sanction, China banking, telecom, ports, railways और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में अरबों डॉलर लगाने वाला है। बदले में ईरान ने उसे वादा किया है कि 25 सालों तक कच्चे तेल की बिल्कुल क्लियर आपूर्ति चाइना को की जाएगी। इसी तरह की 30 साल की गैस और ऑयल की डील रूस के साथ शी जिनपिंग साहब ने की हुई है। China will get a strong foothold in West Asia, the home for US for decades. याद रखिएगा, पश्चिमी एशिया का पूरा क्षेत्र अमेरिका का पांव वहाँ जमा था अंगद की तरह पिछले 70 सालों से, जो अब अमेरिका का इंटरेस्ट कम हो रहा है क्योंकि अमेरिका धीरे धीरे अब खुद ही ऑयल में नंबर 1 होता जा रहा है और वो वैक्यूम धीरे धीरे चाइना भर देगा। American sanctions on Iran have crushed economy and China will be the lifeline. 2020 Iran के लिए बहुत खराब रहा। एक और पुराने साथी जैसे भारत साथ छोड़ के चले गए क्योंकि हमने तेल खरीदना ही बंद कर दिया, क्योंकि अमेरिका ने हमको मना किया। दूसरी तरफ चाइना pandemic का शिकार, अ, ईरान pandemic का शिकार हुआ बहुत बुरी तरह से, हजारों मारे गए और बहुत अजीबोगरीब तस्वीरें भी वहाँ से सोशल मीडिया में लीक होती रहीं। ऐसे में Iran definitely was under a lot of pressure and hence this deal has been fructified. तो इसके दस्तावेज लीक हो गए और अमेरिका के अखबारों में छप गए। चाइना बहुत बहुत कॉन्फिडेंट है, ये हमारे लिए सबसे बुरी बात है। ये पूरा जो चल रहा है इससे लर्निंग क्या है, एनालिसिस क्या है?
चीन को यह पूरा आत्मविश्वास है कि वो ये मध्य पूर्व में, वेस्ट एशिया में अमेरिका का सामना कर लेगा। ये उसका पहला बड़ा ऐसा कदम है प्रत्यक्ष, क्योंकि West Asia has been the home to American military also for a very long time. तो दोस्तों याद रखिएगा हमारी बात, आने वाले कई सालों में ये जो एक डेवलपमेंट अभी हुई है, ये विश्व राजनीति में सबसे बड़ा बदलाव का दौर होगा। भारत के लिए ये इसलिए ठीक नहीं है कि एक तो हमारा चाबहार का पोर्ट है, एक बार चीन वहां घुस गया तो ईरान का इंटरेस्ट ही हमें खत्म हो सकता है, इसलिए हमें जल्दी से उस चीज को फाइनल करना चाहिए। वैसे ईरान और India they have been civilizational friends, लेकिन अब कहीं ना कहीं चीनी कम्युनिस्टों के साथ एक सिविलाइजेशनल फ्रेंडशिप ईरान की बनती दिख रही है। ये नई फ्रेंडशिप दुनिया में क्या गुल खिलाएगी ये समय के साथ पता चलेगा, लेकिन चाइना के अपने रीजंस हैं ईरान की तरफ हाथ बढ़ाने का। सीधी सी बात है कि भैया the enemy of enemy is my friend, तो अमेरिका का कट्टर दुश्मन ईरान अब चीन का दोस्त हो चुका है। साथ ही साथ मध्य पूर्व की राजनीति में, शिया सुन्नी राजनीति में सऊदी अरब जो कि सुन्नी मेजोरिटी देश है, अमेरिका का खास एलाय रहा है, इजिप्ट भी खास एलाय रहा है, ये सारे के सारे एंटी ईरान रहे हैं। और ईरान जो कि शिया मेजोरिटी देश है, वो पूरी तरह से ये सुन्नी गठबंधन के खिलाफ रहा है और इनके बीच तो बहुत जबरदस्त प्रॉक्सी वॉर्स चल ही रहे हैं, आपको पता ही है। कासिम सुलेमानी की हत्या भी, उसका भी असैसिनेशन इसी के चलते हुआ था। So this is the big, big story, and as I said, over the next few years you will hear a lot about this on a repeated basis. तो प्यारे साथियों, आज का पहला सवाल नोट कर लें जो वॉलंटियर्स कंपाइल कर रहे हैं। Very good, keep doing it. Session को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। What will be the top 3 changes in world politics because of the emerging China-Iran relationship? मजा आया इस खबर में आपको? प्यारे दोस्तों, रविंदर कुमार पानीपत से जुड़े हैं। बहुत अच्छा लगा रविंदर आपका Testimonial पढ़ के। रविंदर कहते हैं कि सर मैं चंडीगढ़ ट्रांसपोर्ट में बस कंडक्टर हूं और मैं सरकारी क्षेत्र में कार्यरत हूं। 2017 से आपके साथ जुड़ा हुआ हूं। बहुत अच्छा लगा है मुझे, आपसे बहुत कुछ सीखने को मिला है, अलग-अलग सेशन से बहुत कुछ सीख रहा हूं। स्टेट पीसीएस की स्कूल लेक्चरर रिक्रूटमेंट की तैयारी कर रहा हूं और संदीप सर जिंदाबाद। Ravinder Kumar ji, God bless you. ये जो जज्बा है ना आप में, ये आपको जिंदगी में बहुत आगे ले जाएगा और उसमें अगर हम कोई मदद कर सकें तो ये हमारा सौभाग्य है। गॉड ब्लेस you. पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। प्यारे दोस्तों, अब हम आ गए एक बहुत ही धमाकेदार खबर पर। अल्टीमेटली इंडियन स्टेट्स फिस्कल पोजीशन जो है ये हमें समझना है, इसका एक पूर्ण एनालिसिस आपको हम देंगे। भारत के राज्यों की वित्तीय राजकोषीय स्थिति आज कैसी है। इससे पहले कि मैं ये शुरू करूं, आपको दो तीन बेसिक ट्रूथ्स बता देता हूं। देखिए, भारत सरकार का जो भी फिस्कल डेफिसिट होता है, राजकोषीय घाटा, जो कि बजट में सबसे बड़ा एक फिगर माना जाता है हमेशा, excess of expenditure over earning, यानी आपने कितना खर्चा किया माइनस कितनी इनकम की, ये माइनस में चलता है भारत में, ठीक है, तो उसको हम फिस्कल डेफिसिट बोलते हैं। फिस्कल डेफिसिट केंद्र सरकार का भी हो सकता है, फिस्कल डेफिसिट राज्य सरकारों का भी हो सकता है। जब दोनों को जोड़ देते हो तो उसको कहते हैं जनरल गवर्नमेंट डेफिसिट। तो सरकारी डेफिसिट का मतलब होगा केंद्र और राज्य की सारी सरकारों को मिला लो तो वो डेफिसिट।
हर साल जो घाटा होता है उसको आप कैसे भरते हैं, कैसे पाटते हैं? आप बाजार से कर्जा उठा के उसको करते हैं। डेफिसिट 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 जुड़ते जुड़ते बन जाता है डेट। तो sigma deficit is equal to debt. सारे डेफिसिट जोड़ लो, वो आपका कर्ज है, वो राष्ट्रीय कर्ज हो गया। ये फैक्ट अगर आपको समझ में आ गए तो फिर अगले बिंदु पर आते हैं। एक होता है भारत का जीडीपी और एक होता है राज्यों का जीडीपी, उसको कहते हैं ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। और राज्यों का और राज्य का जीडीपी, भारत का जीडीपी होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। अब आप ये बड़े मजेदार एनालिसिस को जो हम बिजनेस स्टैंडर्ड से लाए हैं समझिए। एग्जाम्स के लिए तो भैया ये सोने पे सुहागा है, इतने सारे यूजफुल फैक्ट इतनी आसानी से मिल जाएंगे, आनंद परमानंद हो जाएगा। तो भैया आज तो Testimonial लिख ही देना। मतलब government debt on a risky path, state staring at rising debt stock. ये दोनों चार्ट को ध्यान से देखें, पहले चार्ट पे ध्यान लगाइए। देखिए इससे पहले कि मैं पहला चार्ट शुरू करूं, आईएमएफ ने आज क्या वार्निंग दी है? Global government debt is rising because of coronavirus pandemic. सरकारें बोरो कर रही हैं, डेफिसिट बढ़ रहा है और डेफिसिट डेफिसिट जुड़ते जुड़ते डेट होता है। वैश्विक सरकारों के घाटे और डेट बढ़ रहे हैं और डेट इस साल 100% ऑफ ग्लोबल जीडीपी को पार कर जाएगा। मतलब वैश्विक सरकारों का टोटल डेट जो है वो ग्लोबल जीडीपी के 100% से आगे निकल जाएगा। ये आपको बात समझ में आई प्यारे दोस्तों? So this is a very very striking fact. तो ग्लोबल जीडीपी अगर हम 80 से 85 ट्रिलियन माने एंड रिड्यूसिंग, इस साल तो कॉन्ट्रैक्ट होगा, तो विश्व भर का सरकारी कर्ज इस साल जीडीपी से ज्यादा हो जाएगा। तो उसको चुकाने में तो पसीने छूटने वाले हैं, क्योंकि अगर pandemic डेढ़ दो तीन साल और चल गया तो, तो बंटाधार होना निश्चित है। इसलिए जल्दी खत्म हो, जल्दी वैक्सीन आए। आज वैक्सीन पे बात करेंगे हम थोड़ी देर में। अब आइए चार्ट वन पर। India total government debt now is 147 trillion. Trillion है ना लाख करोड़। भारत का ये लेफ्ट एक्सिस पे है, लेफ्ट वाई एक्सिस पे ऑरेंज बार, 147 लाख करोड़ हमारा जनरल गवर्नमेंट डेफिसिट है, केंद्र और राज्य सरकारें मिला के। ये प्यारे दोस्तों पहले 67% ऑफ जीडीपी था 2014-15 में, आज ये हो चुका है 72% ऑफ जीडीपी, जबकि इसकी ट्रेजेक्टरी अब नीचे की तरफ जाते हुए 2024 में 60% हो जानी चाहिए थी, ये फिलहाल हो गया है 72%। और <clears throat> ये जो डेट टू जीडीपी रेशियो है, क्योंकि इस साल जीडीपी कंप्रेस हो जाएगा और डेट बढ़ जाएगा, तो सारे एनालिस्ट कह रहे हैं कि ये 72 इस साल बढ़ के 77, 78, 79, 80 तक जा सकता है, क्योंकि डिनोमिनेटर कम हो रहा है, न्यूमरेटर बढ़ रहा है। ये समझ में आया? ये बड़े इंपॉर्टेंट फिगर है भैया परीक्षा के लिए। परीक्षा के लिए क्या, ये तो देश के लिए इंपॉर्टेंट है। और ये जो पूरा 147 लाख करोड़ का हमारा राष्ट्रीय कर्जा दिख रहा है सरकारों का, उसका एक तिहाई राज्य स्तर का कर्जा है। अब आप राइट साइड के ग्राफ पे आ जाओ, जो आखिरी वाला ब्लू आपको दिख रहा है बार, लेफ्ट साइड लेफ्ट एक्सिस पे देखना, वाई एक्सिस पे, तिरपन लाख करोड़ का राज्यों का कुल डेट आज की तारीख में हो चुका है, जो कि हमारे जीडीपी का 26% है और इनका टारगेट है 20%। तो यह है भैया पूरी कहानी केंद्र और राज्यों के डेट फिगर्स की। याद रखना ये टॉप फोर जो फिगर्स हैं, 147 lakh crore which is 72% of national GDP and 53 lakh crore which is 26% of national GDP. अब आप देखेंगे कि एक दूसरा पेंच और है जो छुपा हुआ है। ग्राफ नंबर थ्री पे ध्यान लगाएंगे। जो आपने राज्यों ने कर्जे उठाए बाजार से, वो तो एसडीएल के नाम पे उठते हैं, स्टेट डेवलपमेंट लोन्स, राज्य विकास लोन के नाम पे। केंद्र सरकार को कर्जा उठाना है दो तरीके से उठाती है, एक साल से कम का ट्रेजरी बिल, एक साल से ज्यादा होता है गवर्नमेंट सिक्योरिटी, तो डेटेड सिक्योरिटीज होती हैं। राज्य न टी बिल्स इशू करते हैं ना गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, वो इशू करते हैं स्टेट डेवलपमेंट लोन के पेपर, और आरबीआई मैनेज करता है उनके लिए बोरोइंग। इसके अलावा राज्य एक दूसरा खेल और खेलते हैं और उसको कहते हैं गवर्नमेंट गारंटी डेट। राज्य की जो कंपनियां होती हैं ना, जैसे बिजली कंपनियां जिसके लिए उदय स्कीम आई थी, स्टेट पीएसयूज, वो सरकार द्वारा प्रत्याभूत कागज मार्केट में उतारती हैं और वो लोन कंपनियों के नाम पे आता है, राज्य के नाम पे नहीं, लेकिन है तो राज्य के नाम पे ही। ऐसा आज 4.3 लाख करोड़ का कंपनियों का लोन है जो कि जीडीपी का ढाई परसेंट हो चुका है। अब हमारी बिजली की कंपनियां भयंकर समस्या में आ चुकी हैं। ये तो सभी को पता है क्योंकि सबके बिल अनाप शनाप आ रहे हैं। मेरे घर का बिल डबल ट्रिपल होके आ रहा है, मीटर की रीडिंग अलग चल रही है, बिल में रीडिंग अलग चल रही है, पिछले तीन दिनों से झगड़ा चल रहा है। तो ये तो कंज्यूमर लेवल पे क्राइसिस है भैया, कम से कम मैंने तो फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस कर लिया। Now my dear students, अगर ये स्टेट पीएसयूज ने पे बैक नहीं किया, बिजली के अलावा भी पचास सेक्टर हैं, तो वो राज्य का कर्जा है। उस केस में आरबीआई ने वार्निंग जारी की है, राज्यों का कर्जा अनसस्टेनेबल हो जाएगा, उनके पास इतनी आय ही नहीं है कि वो इस कर्जे को चुका पाए। That is called unsustainable debt, अधारणीय कर्ज। लेकिन सब कुछ खराब नहीं है। अगर उड़ीसा का एग्जाम्पल देखें तो उड़ीसा ने पिछले कुछ सालों में फिस्कल परफॉर्मेंस सुधार के डेट टू जीडीपी रेशियो ठीक कर लिया है, तो बहुत बहुत बधाई उड़ीसा को, और इसका मतलब यह किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों उड़ीसा केवल एक एक्सेप्शन है। सच्चाई यह है कि debt sustainability at aggregate level, आपको भैया एग्रीगेट लेवल का मतलब क्या है, ये एग्रीगेट लेवल है। आप ये देख रहे हो कि चलो ये है 26% जीडीपी का, उसको गिरा के 20 तक लाएंगे, लेकिन इंडिविजुअल स्टेट लेवल की हालत क्या, ये तो देख लो। जम्मू एंड कश्मीर लद्दाख का हो गया है 50% of state GDP, can you believe it. Uttar Pradesh का और लाल रंग में जो दिखाई दे रहा है 38% of debt as a part of GDP, जबकि टारगेट है 20%। जो जो लाल हैं ये आप देख लीजिए, आपको पूरी कहानी सब। महाराष्ट्र बचा हुआ है भैया 16% पे, गुजरात बचा हुआ है भैया 19% पे।
जो अच्छे हैं वो अच्छे हैं, लेकिन जो डूब रहे हैं उनकी हालत आपके सामने है। इससे आपको और मुझे क्या, आप बोलेंगे सर ये तो बहुत टेक्निकल बात है। अरे भैया, जिनका डेट अनसस्टेनेबल होगा ना, वो सारे कैपिटल एक्सपेंडिचर कट करके केवल रेवेन्यू एक्सपेंडिचर पे ध्यान लगाएंगे, तो सारे प्रोजेक्ट बंद हो जाएंगे, केवल सरकारी कर्मचारियों की नौकरी बनी रहेगी, बिजली पानी चलती रहेगी, असली काम बंद हो जाएगा। आपको बात समझ में आ गई? और अगर हम pan I mean across the world comparison करें तो ये जो सब नेशनल डेट है, मतलब राज्यों का ये सब national, China, Brazil, Colombia, Argentina, South Africa, Russia, South Korea, Indonesia के परसेंटेज टू जीडीपी बहुत कम है। भारत का हो चुका है प्यारे दोस्तों पच्चीस परसेंट, चाइना का है बीस परसेंट, ब्राजील का है साढ़े बारह, कोलंबिया का है ग्यारह, रूस का है चार, इंडोनेशिया का है पॉइंट थ्री। तो कहीं ना कहीं सब नेशनल डेट मैनेजमेंट अब फिस्कल फेडरलिज्म के एटीट्यूड से करना पड़ेगा, नहीं तो आने वाले समय में we are staring at a very big fiscal hole. मजा आया एनालिसिस में? मेरे तीन सवाल हैं। Number one, present the top most level numbers for India and state level debt and deficit figures. अगला सवाल, explain the concept of government guaranteed debt for government guaranteed loan and debt for state PSUs. और तीसरा सवाल, why is the sub national debt in India very high compared to global peers? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छी तैयारी आपकी होगी। अब आते हैं जॉब मार्केट पे। ये दो ग्राफ्स आपको पूरी पूरी कहानी साफ साफ पैरेलल दिखा देंगे। एक और मनरेगा में वर्क डिमांड है शॉर्ट अप, देख लीजिए जून तक की स्थिति, कितना वर्क मांगा गया और कितना वर्क दिया गया आपके सामने है। और राइट साइड में नौकरी जॉब पीक इंडेक्स धड़ाम से नीचे गिरा है। इसका मतलब इतनी नौकरियां पोर्टल्स पर उपलब्ध थीं, इंडस्ट्री सर्विसेज, एक्स I T और I T में। तो दोनों चीजें पैरेलल में चल रही हैं। On one hand, you see the number of vacancies available in the formal sector and slightly informal dropping drastically. Naukri jobs peak index उसका एक अच्छा पैमाना है। और दूसरी तरफ ग्रामीण क्षेत्र में आप देख रहे हैं मनरेगा, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र में ही है, it is a work on demand scheme, guaranteed work on demand scheme in rural areas. इसीलिए लोग डिमांड कर रहे हैं कि अर्बन एरिया में जॉब गारंटी स्कीम लाइए, अर्बन पुअर के लिए अभी कुछ भी नहीं है और वो आज नहीं तो कल आएगा, ये भी एक प्रेडिक्शन है। और मनरेगा का इस साल का आवंटन एक लाख करोड़ है, वो बढ़ के दो लाख से ढाई लाख करोड़ करना ही पड़ेगा, क्योंकि वहां अदरवाइज फिर दिक्कत होगी। तो ये स्थिति आपके सामने है। हमारा अगला सवाल नोट करें प्यारे दोस्तों, when will the job scenario in formal sector in India start looking up, what are the essential pre conditions for it. आगे चलते हैं दोस्तों, बड़ी खतरनाक खबर आज ये हिंदू अखबार में छपी है कि जितना कुछ लाइन ऑफ एक्शन कंट्रोल पे इस साल बवाल मचा और हमारे बहादुर सैनिकों की जान गई, जिन्होंने चीनियों को भी मारा है, वो दरअसल शी जिनपिंग द्वारा इशू किए गए ट्रेनिंग मोबिलाइजेशन ऑर्डर का परिणाम रहा है। ऐसा अब सामने आ गई है बात।
ये टीएमओ हर साल इश्यू होता है, Xi Jinping issues it every year. इस साल उस ऑर्डर में कुछ नया था और वो हमसे चूक हो गई। इंडियन मिलिट्री, इंडियन एस्टेब्लिशमेंट उसको हर साल जैसे जारी ऑर्डर मान के चलता रहा, लेकिन इस साल का जैन 2020, मतलब ये वुहान और ममल्लापुरम के बाद वाले ऑर्डर्स हैं, ट्रेनिंग मोबिलाइजेशन ऑर्डर ने कहा कन्फ्रंटेशनल ट्रेनिंग कमांडर्स को मिलनी चाहिए in a real time combat situation. तो वो रियल टाइम कॉम्बैट तो हो गया एलएसी पे। इसका मतलब the Chinese had been preparing for months together for this and we simply missed it. ये खबर तो यही इंडिकेट कर रही है और ये खबर ये भी इंडिकेट कर रही है कि चाइनीज लोग अपने स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट के आगे किसी यारी दोस्ती को नहीं मानते भैया। देख लीजिए। तो हमारा अगला सवाल नोट करें प्यारे दोस्तों। Given the fact that the latest TMO issued by Xi Jinping may have led to the escalation, what is the chance of an across the LAC de-escalation in 2020? सोच समझ के जवाब दीजिएगा, मजा आएगा। मुंबई से सागर ठक्कर हमारे साथ जुड़े हैं, 5 साल से हमारे साथ जुड़े हैं, अलग-अलग सेशन देख रहे हैं, सबको रेकमेंड भी करते हैं। Thank you so much, thank you so much. और आपको डोनाल्ड Trump की मिमिक्री बहुत अच्छी लगती है। मैं यहाँ कोई मिमिक्री वगैरह करने नहीं बैठा हूँ सागर। Although I am the best, I know more about mimicry than anybody else does in the world, लेकिन मैं कोई मिमिक्री करने बैठा हूँ क्या सागर? कैसी बात करते हो? तो गॉड ब्लेस यू, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए और खूब खूब एंजॉय करें हमारे सेशंस को। As I said, I'm going to wear a mask finally because I really care for the American people, जिसमें से 1.5 लाख मर चुका है। प्यारे दोस्तों, America is sinking in the virus crisis. ये अनथिंकेबल हो चुका है। अमेरिका पूरी तरह से coronavirus pandemic में बिल्कुल सर के बल डूबता चला जा रहा है। उसका समाज, उसकी शिक्षा व्यवस्था, उसकी अर्थव्यवस्था, उसकी राजनीति, उसका नाम, सब कुछ, ये बहुत भयंकर हालत है। और डोनाल्ड Trump ने पहली बार मास्क पहना है। ऐसा पहली बार हुआ है 17-18 सालों में। वही वाली कहानी है भैया यहाँ पे। डोनाल्ड Trump मास्क पहन के आए, उसका कारण है अमेरिका की जनता अब उन्हें ऐसा करके देखने लग गई है कि इनको इंटरेस्ट ही नहीं है pandemic रोकने में। So now he visibly wants to show that no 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 I am interested, क्योंकि सर पे 100 दिन बाद चुनाव है और उनकी हालत भयंकर पतली हो चुकी है जो बाइडेन के सामने। तो ऐसा लगता है कि सत्ता परिवर्तन की आहट अब सुनाई दे रही है। डोनाल्ड Trump का ये जो मास्क है जिसके साइड में व्हाइट हाउस छपा हुआ है, मतलब गनीमत, मुझे इतना डर लगा ये न्यूज खोलते समय, मुझे पक्का यकीन था सामने ऐसा बड़ा सा डोनाल्ड Trump का खुद का photo, make America great again. गनीमत उनके एडवाइजर ने साइड में छापा लोगों, नहीं तो मतलब ये कुछ भी कर सकते हैं भैया लोग। एनीवे, खैर उनका मुंह है, उनका मास्क है, अपन कौन होते हैं यार बोलने वाले। America is sinking. After WHO urged all nations to step up the battle, Trump appeared in a mask for the first time. अब मुझे इतना दुख होता है, मैं जहां रहता हूं उस सोसाइटी में 90% लोगों ने मास्क पहनने ही छोड़ दिए हैं।
जबकि हमारे शहरों में, हमारे शहर में भी lockdown की चर्चाएं हैं। लोगों ने मास्क पहननी छोड़ दिया। I really don't know why. अब मैं दस्ताने, मास्क और ये पहने बिना घर से ही नहीं निकलता हूँ। And I see everyone is so carefree, मतलब मुझे लगता है मैं ही पागल हूँ। प्यारे दोस्तों, आपके शहर में आपका क्या अनुभव है? आज कंपलसरी कमेंट थ्रेड में शेयर करना। और प्लीज मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, दुनिया माने ना माने, आप मान लेना, आप और आपका परिवार बिना मास्क पहने, बिना ग्लव्स पहने, बिना सैनिटाइजर यूज किए, बिना हाथ धोए आप जीवन नहीं जिएंगे, ये हमको वादा कर दो। देखो वैक्सीन आया नहीं है और ये वायरस रियल है, ये कोई इमेजिन्ड नहीं है, तो भैया इतना तो अपने टीचर के लिए कर देना। He is losing the battle and so there seems to be a problem. दूसरी खबर यह है कि इसराइल ने यह स्वीकार कर लिया है कि हमसे गलती हो गई, हमने बहुत जल्दी ओपनिंग अप कर दिया और ये बार वगैरह हमने थोड़ा जल्दी ओपन कर दिए, गलती हो गई। बेसिकली वहां शराब के ठेकों को बार कहा जाता होगा। WHO spoke highly of South Korea, Italy and others की मैनेजमेंट सीखना है तो इनसे सीखो। तो यह है दुनिया में coronavirus की पॉलिटिक्स। हमारा अगला सवाल नोट करें, Why is Donald Trump now trying to show that he is serious about containing the pandemic? Pandemic की कहानी आपके सामने है, बहुत ही बढ़िया ये compilation हम रेगुलरली आप तक ला रहे हैं। A strange debate on the airborne virus is dividing scientist. होता क्या है कि WHO rigorous science पे चलता है, वो हवाबाजी पे तो चलता नहीं है, लेकिन इस केस में तो हवाबाजी की बात हो रही है। सैकड़ों वैज्ञानिकों में डिबेट है कि coronavirus क्या वाकई एयरबॉर्न है या नहीं। मेजॉरिटी कह रही है कि ये सिर्फ चिल्लाने से, गाने से ही नहीं, ये नॉर्मल बातचीत से भी फैल रहा है। साथियों समझ लीजिए कितनी गंभीर हालत है, और इसलिए ऐसे में बिना मास्क के तो मतलब अपराध ही है भैया वो। गिलीड नाम की जो कंपनी है, गिलीड साइंसेस, उसने ये दावा किया है कि मेरी जो रेमडेसिविर की दवा है, ये दवा आप लेंगे तो मरने के चांस 7.6% रहेंगे, 12.5% नहीं, मतलब 62% सुधार हमने ला दिया है। यानी फोर्टीन्थ डे को जो आदमी मरने के कगार पर 12.5% का रेट है, रेमडेसिविर ने उसको घटा दिया, which is good news. IMF ने वार्न किया है देशों को कि अपने डेट लेवल पर नजर रखना, ऐसा ना हो कि इस वायरस क्राइसिस से निकलो तो डेट क्राइसिस में फंस जाओ। अरे तो क्या दिक्कत है, नोट छाप के बाहर आ जाएंगे मालिक। जापान केसेस आर क्लाइंबिंग, लेकिन आबे शिंजो साहब किसी भी हालत में इकोनॉमी को नॉर्मलाइज करने में लगे हुए हैं। World wide the biggest challenge now is what to do with students and college. UGC ने तो एग्जाम घोषित कर दी, बेहद गलत डिसीजन। यूजीसी से निवेदन है मालिक कैंसिल कर दो वो डिसीजन, बहुत बवंडर हो जाएगा, मत करना, बहुत बड़ी गलती कर रहे हो आप। हिंदुस्तान में अभी कम से कम एग्जाम करो ही मत, बच्चों को पास कर दो यार, कुछ नहीं होगा, उनकी जान से कीमती कुछ भी नहीं है। लेकिन ठीक है, यूजीसी ने किया है तो सोच समझ के किया होगा, हम जैसे छोटे लोग क्या बोले। हमारा अगला सवाल नोट करें प्यारे दोस्तों, to what extent will new drugs and vaccine succeed over the short run?
अब एक बहुत अच्छी खबर, India child sex ratio at birth has shown some improvement. देखिए नॉर्मली क्या होता है, नेचुरल बॉय गर्ल रेशियो आप नोट देखेंगे स्क्रीन पर, प्रकृति में होता है 1050 इज टू थाउजेंड, हर 100 लड़कियों पे 105 लड़के पैदा होते हैं, ये प्रकृति का नियम है। अब 1000 पे 1050 लड़के पैदा होने चाहिए। दुनिया में जो ग्लोबल एवरेज चल रहा है वो 1068 है, मतलब दुनिया भर में लड़कियों को तो मारा ही जा रहा है, भारत में लड़कियों को बहुत ज्यादा मारा गया है, तो ये रेशियो हमारे यहां बहुत ही खराब चला है, 1116 तक बिगड़ गया। लेकिन पिछले 3 सालों में ये धीरे धीरे सुधरकर 1112 पे आ गया, जबकि होना चाहिए 1050 प्रति 1000 लड़कियों के। मजे की बात यह है कि सबसे खराब परफॉर्मेंस, सबसे ग्रामीण राज्य बिहार और सबसे शहरी राज्य दिल्ली, ये दोनों की हालत सबसे खराब है। मतलब भारत में शहरीकरण से कुछ होता होता नहीं है। शहरों में रहने वाले बड़े-बड़े घरों के पढ़े लिखे लोग भी लड़कियों को तो मारना ही चाहते हैं, मोटे तौर पर, हर कोई नहीं करता है, लेकिन अरे भैया नंबर बता रहे ना, मैं क्या बोलूंगा। So Delhi most urban and Bihar most rural are the worst performers, imagine. So that means urbanization has not had any impact. So this is more of a social outlook and education and individual attitude. लेकिन मोटे तौर पर हमें खुश होना चाहिए कि at least child sex ratio at birth थोड़ा बहुत इंप्रूव हुआ है। हमारा अगला सवाल नोट करें, वॉलंटियर्स कंपाइल करें, सेशन में लाइक और शेयर जरूर करना दोस्तों। आपका जोश बना रहेगा तो हमारा जोश बना रहेगा। और एक बात बताइए, अभी तक की सीरीज अच्छी लग रही है और हम रेगुलरिटी के लिए साथ नए नए सेशंस लाते रहेंगे, बस आपका साथ बना रहे। हमारी यूट्यूब मेंबरशिप भी जरूर लीजिएगा। हमारा अगला सवाल यहाँ पे नोट कर लें, what are the top level numbers pertaining to India child sex ratio at birth? दोस्तों COVID-19 वैक्सीन की दौड़ में सारा देश, सारी दुनिया शामिल है। इसमें बहुत अच्छे अच्छे आर्टिकल्स आ रहे हैं, मैंने यहाँ पर आपके लिए सबसे यूजफुल डेटा कंपाइल कर दिया है। क्या ये साइंटिफिकली पॉसिबल है कि वैक्सीन को तारीख देके डेवलप किया जा सके? हम कोवैक्सीन वाली कंट्रोवर्सी पे बात कर रहे हैं। वैज्ञानिकों का यह कहना है कि इसमें खतरा इतना ज्यादा है कि उसके साइड इफेक्ट अगर आए तो करोड़ों लोग निपट जाएंगे, और इसलिए जल्दीबाजी बिल्कुल मत करो। आज तक जितने भी वैक्सीन बने हैं, 2013 का एनालिसिस बताता है average number of year has been 10.71, औसतन 10.5 साल में एक वैक्सीन बनता है। लो कर लो बात। लेकिन दोस्तों आज हमारे पास सुपर कंप्यूटर्स हैं which help us in 3 dimensional structure based molecular drug design. ये सब आज पॉसिबल है और इसलिए चीजें पहले से बहुत सुधर गई हैं। लेकिन फिर भी क्या तारीख देके डेवलप हो सकता है? Nobody knows. आज की स्थिति क्या है? आज की स्थिति यह है 135 वैक्सीन्स अभी पहले स्टेज पर हैं प्री क्लिनिकल टेस्टिंग पे, उसमें से 14 फेज 1 में है, राइट साइड में सारी फेजेस डिफाइंड हैं, 11 फेज 2, 4 फेज 3 और केवल एक लिमिटेड यूज के लिए अप्रूव हुआ है। यह है कहानी। 22 वैक्सीन्स ह्यूमन ट्रायल में आ चुकी हैं। मैं आप सभी को बता दूं, आपसे ज्यादा मैं एंक्शियस हूं कि वैक्सीन जल्दी आए, क्योंकि इकोनॉमी के फिगर देख देख के मेरे रोंगटे खड़े होते रहते हैं, मेरा ब्लड प्रेशर हाई हो तो मेरे घर वाले परेशान कि भैया पढ़ना बंद कर दो तुम इकोनॉमी का, तुमको ही टेंशन हो रहा है, जिनको होना चाहिए उनको तो नहीं, नहीं ऐसा कुछ नहीं। तो प्यारे दोस्तों, वैक्सीन जल्दी आए ये हम, हम सबकी इच्छा है, लेकिन याद रखिए प्रोसेस में टाइम लगता ही लगता है। And if you try to fast forward it, you have to be ready for very deadly consequences. I hope आपको इस डेटा से फायदा होगा। मेरा अगला सवाल नोट करें, what is the present situation of vaccine development across the world and why it would be a very bad idea to try and fast forward the processes. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है यूट्यूब की चैनल मेंबरशिप पे। दोस्तों आप कम से कम PT education के लिए इतना जरूर कीजिएगा। लेवल 1 की मेंबरशिप ले लीजिए, नीचे ज्वाइन का बटन आपको दिख रहा है। कोई टेक्निकल इशू आए, सारी प्रोसेस यहाँ हमने समझा दी है, हर बच्चा ले सकता है। और फिर भी दिक्कत है तो मुझे मेरा ईमेल आईडी दिया हुआ है P T H Q at P T education dot com, अपना मोबाइल नंबर और नाम भेजो, टीम आपसे बात करके 5 मिनट में रिजॉल्व कर देगी। लेवल 2 पे पावर ऑफ 10 का एक्सीलेंट एडिटोरियल एनालिसिस प्रोग्राम है। Anyone who is preparing for UPSC, जिसने हमारी एकेडमी ज्वाइन नहीं की है, आप ये पावर ऑफ 10 वाली मेंबरशिप ले लो। एक महीने में मैं 4 सेशन देता हूँ 2 घंटे के, 10-10 एडिटोरियल, 40, एक साल में हो जाएंगे 500 एडिटोरियल्स। ये आपने कर लिया तो आपका जीएस का इतना वाइड रेंजिंग कवरेज होगा, एडिशनल न्यूज़पेपर बेस्ड एडिटोरियल कि जो अनबीटेबल, इसकी quality is absolutely top of the class. Hope to see you with me in premium membership. Thank you so much. IMF की वार्निंग गीता गोपीनाथ जी की जारी है। उनका कहना है अब सरकारों को आगे बढ़ के अपनी कंपनियों को इक्विटी सपोर्ट देने का समय आ गया। मतलब सरकारें इक्विटी या क्वाजाई इक्विटी के रूप में, शेयर होल्डिंग के रूप में कंपनियों में पार्टिसिपेशन करें ताकि कंपनियों पे कर्जा चुकाने का दबाव नहीं हो, नहीं तो वो कभी बाहर ही नहीं आ पाएंगे इस क्राइसिस से। उसके अलावा सरकारें अपना कर्ज सोच समझ के लें। इस मामले में तो भैया फिर भारत सरकार ने आईएमएफ को बहुत खुश कर रखा है, सरकार ने पूरा हाथ ही रोक रखे हैं अभी। अब वो सही है या गलत अगले साल पता चल ही जाएगा। And public deficits and debt across the world are rising so much so that the world public debt will cross 100% of GDP, which may actually become unsustainable, but then governments can always print their way out of the crisis, whatever be the inflationary implications. हमारा अगला सवाल नोट करें, why has madam Gita Gopinath of IMF requested the governments to participate in equity of various companies? Bharat ने कमर कस ली है कि आत्मनिर्भर तो अब मैं बन के दिखाऊंगा ही दिखाऊंगा, और उसके लिए मैं 350 आइटम्स को जूते मार के इंडिया से भगा दूंगा, एनटीबीज लगा के। नॉन टैरिफ बैरियर का मतलब होता है आयात प्रशुल्क लगा के नहीं, बल्कि दूसरे कुछ कारण बता के। These are called NTBs. WTO में ये वैसे प्रतिबंधित होते हैं, लेकिन कुछ कंडीशंस में अलाउड भी होते हैं। चीन से और दूसरे देशों से आ रहे बहुत भयंकर आयातों को रोकने के लिए सरकार एनटीबीज लगा रही है। भारत के कुल आयात 474 बिलियन डॉलर थे पिछले साल, जिसमें चाइना के साथ टोटल इंपोर्ट एक्सपोर्ट ट्रेड था 88 बिलियन डॉलर, और चाइना का जो हमारा डेफिसिट 53 बिलियन चाइना के फेवर में गया था। एक तरफा रिश्ता चलता चला आ रहा है। दरअसल हुआ यह है दोस्तों कि पिछले 2014, 15, 16, 17, 18, 19 में भारत ने चाइना को खुला बाजार दे दिया, क्योंकि भारत चाइना से दोस्ती करना चाहता था। ये मेरा एनालिसिस है, you may disagree. I think that the government of India took a conscious decision to allow China to do more business in India.
The calculation was we will build friendship so that ultimately Pakistan will be neutralized. Unfortunately for Xi Jinping this volume meant nothing, और उन्होंने पूरे रिश्ते को तार तार करके रख दिया है। हमारा अगला सवाल नोट करें, define the concept of non tariff barriers. Shreyansh Gokru Philadelphia US से हमारे साथ जुड़े। श्रेयांश, तुमने मास्क नहीं पहना यार, मैं जानता हूं ये coronavirus pandemic के पहले का है और तुम पूरी तरह सुरक्षित और आज तुम मास्क पहन भी रहे हो। He says I am very happy to see this knowledge sir, knowledge is power. और आप अपने दोस्तों को भी यूएसए में बताते चल रहे हैं और वो अभी डेटा साइंटिस्ट हैं यूएसए में, बहुत अच्छी बात है। आप ट्रेडिंग में भी हैं, क्रिप्टो करेंसीज में भी हैं, तो मुझे बहुत खुशी है श्रेयांश आपने इतना एंजॉय किया है और आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ये बहुत बहुत अच्छी बात है। आपने जीआरई दी थी और वोकेबलरी कोर्स हमारा किया था जिससे उनको बहुत फायदा हुआ था। गॉड ब्लेस you, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। और Philadelphia is the city of brotherly love, तो दुनिया भर में प्रेम का प्रसार प्रचार करते रहिए। गॉड ब्लेस you बेटा। सरकार ने ग्लाइफोसेट पे बैन लगा दिया है। ग्लाइफोसेट एक हर्बिसाइड है जो कि वीड्स को खत्म करता है। भारत के 39 एग्रोकेमिकल्स में से एक है और ये अचानक से ऑर्डर आया तो फार्मर्स घबरा गए कि इसका पालन होगा तो कैसे होगा। फार्मर एक्चुअली इसको यूज करते हैं कॉस्ट गिराने के लिए और वीड्स को खत्म करने के लिए, लेकिन सरकार की असली मंशा कुछ और है। सरकार ये चाहती है कि जो भारत भर के किसान illegally herbicide tolerant genetically modified cotton उगा रहे हैं, एचटी कॉटन, वो सरकार इंसेंटिव ही खत्म कर देना चाहती है। अगर हर्बिसाइड पे बैन लग गया तो हर्बिसाइड टॉलरेंट बीज कोई क्यों उगाएगा। लेकिन मेरा सरकार को यह कहना है कि एचटी कॉटन तो फैल चुका है सब तरफ, एक बार जेनेटिकली मॉडिफाइड डीएनए घुस गया सिस्टम में, वो कोई बाहर थोड़ी निकलना है। बीटी ब्रिंजल फैल चुका है भारत में, इलीगल है, जबकि बांग्लादेश में लीगल है, भारत में फिलहाल इलीगल है बैंगन का जो जेनेटिकली मॉडिफाइड। अब वो तो इतने खेतों में उग चुका है, अब कुछ हो ही नहीं सकता, ये तो जड़ से ही उखाड़ना है पहले दिन से। बट ठीक है, देखते हैं हर्बिसाइड का आगे क्या होगा। हमारा अगला सवाल, explain the difference between herbicides and pesticides. Elon Musk ने अंततः कहा है कि हम बहुत करीब आ गए हैं हमारी ड्राइवरलेस कार बनाने के। हालांकि लोगों को इसलिए यकीन नहीं आ रहा है that for many years he has been making this claim and he has not really delivered on it, but this time perhaps he will. प्यारे दोस्तों, आईएएस के बहुत शानदार कोर्सेज PT's IAS Academy में उपलब्ध हैं, ऑनलाइन है, हार्ड डिस्क है, टीम से संपर्क करें, पूरा पूरा कोर्स तुरंत आज के आज आप एनरोल कर सकते हैं। कोई दिक्कत हो तो मंथली ऑप्शंस भी उपलब्ध हैं, बहुत प्यारे प्यारे ऑप्शंस हैं। Go ahead, enroll and start your journey of success. आज के हमारे एडिटोरियल में अजय शाह ने बड़ा खूबसूरती से लिखा है कि ये जो coronavirus pandemic आया है, इसमें दो तरह की कंपनियां होती हैं, एक तो कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड कंपनियां और एक रिलेशनशिप बेस्ड कंपनियां। भारत की अर्थव्यवस्था में रिलेशनशिप बेस्ड कंपनियां ज्यादा होती हैं, कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड कंपनियां कम है। अगर हैं भी तो भारत के कोर्टों में कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्स कराना तो जो गया उसको ही पता है। इनका कहना है कि pandemic भारत के लिए एक आशीर्वाद बन के आया है, क्योंकि अमेरिका जैसी प्योरली कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड ऑर्गेनाइजेशंस और कंट्रीज में बहुत दिक्कत होगी। भारत में लोग बैठकर रास्ते निकाल लेंगे क्योंकि यहां रिलेशनशिप्स का महत्व बहुत है।
ये बिल्कुल यूनिक टच है दोस्तों, तो आप डाउनलोड करके आज के पीडीएफ को जरा पढ़ लेना। और हिमाद्री भट्टाचार्य ने बहुत ही प्यारा एनालिसिस दिया है कि China's biggest foreign policy initiative of Xi Jinping was Belt and Road Initiative. लेकिन ये वायरस का झंझट आने के बाद चाइना बहुत बड़े गड्ढे में फंस गया है, क्योंकि जितने भी साथी देश हैं जहां उसने फैलाए हैं प्रोजेक्ट, उनकी इकोनॉमीज डूब रही हैं, तो they are unable to pay anything on this debt. तो फिर धीरे धीरे ये सब चाइना के बैंकों के ऊपर आएगा, और अगर चाइना के बैंकों पे लोड ज़्यादा आ गया तो चाइना पे लोड ज़्यादा आ जाएगा, और अल्टीमेटली कोई कितना भी ताकतवर हो, मौत तो सभी को आती है, ऐसा तो है नहीं ना कि कोई अजर अमर होके आया। तो ये एक बहुत बड़ा एंगल है कि China may not be that invincible as the world thinks it is, and BRI may become that proverbial grindstone और millstone around its own neck. देखेंगे दोस्तों आगे आगे होता है क्या। ये एडिट्स का कॉन्सेप्ट आपको कैसा लग रहा है हमें बताइएगा। आज का सेशन यहीं समाप्त करने का समय आ गया है। सेशन को लाइक करें, शेयर करें, Testimonial भरें और यूट्यूब की मेंबरशिप जरूर जरूर लें। ज्वाइन का बटन दबाकर लेवल वन लेवल टू दोनों है। कल आपसे भेंट करूंगा सेशन फाइव में। नमस्कार, जय हिंद।